इन एक गीगर मास्देन एक्सपरिमेंट केलपूलेट इस इस इसा होता है पोजिटिवली चाल्ड इसी कुछ कायनेटिक एनर्जी है मतलब कुछ इसी स्पीड से किसी नुकलेस की तरफ को रेवल कर रहा है नुकलेस पर चाल्ड कितना जैड इन्टु इपोजिटीव एक प्रोटोन का चाल्ड इन नम्बर उफ प्रोटोन अटोमिक नम्बर के एक वाज पोजिटिव चाल्ड क्या लगाएगा ऑल्फ़ा पार्टिकर पर रिपल्सी फोर्स फोर्स इदर लेगा वेलोस्टी इदर नही यहां पर आकर मोमेंटरिली रेष्ट पर हो जाएगा उसके बाद वापस चलना सुन करते हैं यहां पर इसकी कानेटिक अनरजी किसी और अनरजी में कर्मट होगी इस पोटेंशल एनरजी तो के इज़कोल तो यू और यू किसके एक वल के क्यू एन्ट टॉ अपोन आर यह स्मूल के है इस नाइट इंट टॉ इपावर नाई यह वन अपोन फोर पैसल नोट वाल एपोन गानेटिक अनरजी यह स्मूल के क्यू अलफा पार्टिकल का चार्ज टू इज ए और इसका out to be k 2ze square upon capital k. अब value पुट करनी है केवल r0 is equal to small k 9 into 10 to the power 9 into 2. z है 80 और e 1.6 into 10 to the power minus 19 whole square upon kinetic energy कितनी है 8 million को 10 to the power 6 लिखेंगे और electron volt के लिए joule में convert करेंगे 1.6 into 10 to the power minus 19 की multiply इस से तो यह cancel okay 8 से यह 10 times cancel so 9 into 2 18 into 10 to the power 10 और यहां पर 1.6 into 10 to the power minus 19 upon 10 to the power 6 18 into 1.6 आएगर 28.8 और 10 की पावर इतने में जागी यह minus 9 और यह minus 6 उपर जाकर 10 to the power minus 15 यह हम रिख सकते हैं 28.8 फैंटो मीटर में है 2.88 into 10 to the power minus 14 meter next क्या गा इसने how will the distance of closest approach R be affected when the kinetic energy of the particle is doubled kinetic energy पर कैसे डिपेंड कर रही है यह R node inversely proportional to kinetic energy अगर यह increase तो यह decrease, किनेटीक नर्जी डबल तो यह क्या होजेगी, half if कि किनेटीक नर्जी इस डबल then r-node becomes half r-node क्या है, distance of closest approach half होजेगी that's it अगर यह क्या होजेगी